So, Hello दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपका फोन भी बूट लूप में स्टक हो गया है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हो तो सबस्टाले आपको बता दूँ कि बूट लूप क्या होता है टूइब स्टाले गूत बिदूक का मतलब होता है कि जब आप फोन को ओन करते हो कि आप जो में आप पांको बताता हूं कैसी इस शिवी कर सकते हो फिलाल स्रफ कस्टम और बगताूम संक पर लिए और आप या उस्से कर सकते हो थो प्लूट पर सकते हो तो चलिए बिना किसी देरी किये, चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों सबस्वाले आपको अपने फोन को TWRP रिकावरी में बूट करने के लिए आपको अपने फोन का पावर बटन और वालेम आपको बटन दोनों को एक अठा प्रेस एंड होल्ड करना पड़ेगा तो जैसे आपने इन दोनों को प्रेस एंड हो जाएगा जैसे आपकी पहली स्क्रीन आइफोन की जो भी आपका फोन का लोग है तो आपने दोनों बटन को छोड़ देना है इंस्टॉल में जाने के बाद आपको अपनी जो कस्टम रोम की फाइल है उसे ढूंडना है तो इस मैट्वले हम कस्टम रोम को डिर्टी फ्लेश करेंगे डिर्टी फ्लेश क्या होता है मैं भी आपको बताता हूं तो सबसे लिए अपने फोन की जो कस्टम रोम फाइल है जिस तो सबस्क्राइब इस बार हमने डिर्टी फ्लेश करने है तो यह होता है कि हमने अपने जो रोम है उसे बिना कोई फॉर्मेट की फॉन को वैसे का वैसे इंस्टाल करतेना है तो आपने वही रोम फ्लेश करने जो अपकर अभे आपका पढ़ी तो यह सब भी सब्सक्राइब करता है कोई भी हो आपको चर्पीक रहता है आपका लास नहीं होगा सारना यह अब कुछी देर में आप देखोगे कि जो हमारा फून है वो बूट लूप से बाहर आ जाएगी तो कुछी देर में रोम फ्लेश होने वाली ए परसाइस से कम्लीट होने वाला है थोड़ा वेट करते हैं तो जैसे आपने देखा कि हमारा प्रसाइस कम्लीट हो चुका है तो हमने रीबूर सिस्टम कर दिया और जैसे आप रीबूर सिस्टम करोगे तो आप आप अपका फोन है वो बूट लूप से बाहर आ चुका होगा और आप सिदा अपने फोन की मेंन सक्रीण पे बस इतना ही, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो को जाल से जादा लाइक एंड शेर किजिए, so that's it, thanks for watching, have a good day, bye ऑन्व work, h